6 फरवरी 2022 की सुबह पूरा देश शोक लहर में संलिप्त हो गया, जब भारत रत्न और स्वर कोकिला lata mangeshkar के निधन का समाचार मिला। वे करीब एक महीने से मुंबई के कैंडी ब्रिज अस्पताल में भर्ती थी और अचानक ज़्यादा तबीयत बिगड़ने के बाद उनका निधन हो गया। वे सात दशकों से बॉलीवुड से जुड़ी थी और अपने करियर में करीब 36 भाषाओं में तीस हज़ार से ज़्यादा नगमे गाए थे। अपने करियर में कई वर्षों तक बुलंदी पर रह चुकी और देश के कई नामी सम्मानों से नवाजी जा चुकी लता जी के जीवन से जुड़ी अहम जानकारियाँ ही पब्लिक में थी। वे ताउम्र अविवाहित रहीं और अपनी पूरी ज़िंदगी अपने परिवार और गायन के प्रति ही समर्पित कर दी। लेकिन कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक लता दीदी अपने जीवन में प्रेम से दूर नहीं रह पाई थी। जानते हैं उनके जीवन के इस पहलू के बारे में। सालों पहले एक इंटरव्यू के दौरान लता जी ने अविवाहित होने का कारण बताया था। उनके मुताबिक जब वे तेरह वर्ष की थी तब उनके पिताजी का देहांत हो गया था। उसके बाद अपनी तीन बहनों और एक छोटे भाई की पूरी ज़िम्मेदारी उन्हीं के कंधों पर आ गई। बेहद कम उम्र में ही उन्होंने आय के लिए कमाना शुरू कर दिया और परिवार की जिम्मेदारियाँ संभालने में व्यस्त हो गईं। अपने पूरे जीवन काल में अफवाहों और विवादों से दूर रही लता जी का नाम महज एक बार किसी से जुड़ा था। कई रिपोर्ट्स के मुताबिक राजस्थान के पूर्व डूंगरपुर राजघराने के राज सिंह से प्रेम हुआ था। वे पूर्व क्रिकेटर और बीसीसीआई के पूर्व अध्यक्ष भी थे। खबरों के मुताबिक एक क्रिकेट मैच के दौरान लता जी को राज सिंह का खेल काफ़ी पसंद आया था और तभी से दोनों की मुलाकातों का दौर शुरू हो गया था। जहाँ लता जी क्रिकेट की शौकीन थी और राज सिंह के खेल पर कायल थी, तो वहीं राज सिंह भी लता की आवाज़ पर मर मिटते थे। वे हमेशा उनके गानों का एक कैसेट अपने जेब में रखा करते थे। रिपोर्ट्स के मुताबिक लता जी और राज सिंह अपने प्रेम को मुकम्मल करने के लिए विवाह की योजना भी बना बैठे थे, परंतु राज सिंह के पिता ने उनके इस फैसले का विरोध किया और इस रिश्ते को मंजूरी नहीं दी। उनका मानना था कि शाही घराने के बहू को शाही परिवार की ही कन्या होनी चाहिए। लता दीदी एक सामान्य परिवार की थी। राज सिंह ने अपने पिता की बात मानकर शादी ना करने का फैसला किया। हालाँकि आगे चलकर उन्होंने भी जीवन भर शादी नहीं की और दोनों अविवाहित ही रहे। इसके बाद उनकी गहरी दोस्ती और इस रिश्ते की बातें केवल यादों में ही रह गईं।